क्वेश्चन नंबर फोर देखिए कह रहा है convert the ratio four is to five to percentage. ये जो है ना रेशियो में लिखा हुआ है, इसको percentage में लिखना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन लिख रहे हैं हम, ठीक है, ध्यान से समझो। जैसे लिखा है ना ये फोर इज टू फाइव, क्या लिखा है, फोर इज टू फाइव। तो रेशियो से सबसे पहले ना फ्रैक्शन में लिखो, तो पता है इस रेशियो को क्या लिखेंगे फ्रैक्शन में, फोर अपॉन फाइव। नहीं समझे? जो फोर इज टू फाइव है उसको फ्रैक्शन में ये लिखना है। जैसे अगर मान लो लिखा होता एट इज टू नाइन, तो इसको फ्रैक्शन में क्या लिखते हैं, पहले ऊपर न्यूमरेटर में एट और नीचे नाइन। समझ गए? तो कुछ इसी तरीके से इसको हमने फ्रैक्शन में लिखा। अच्छा, फ्रैक्शन से percentage करना अभी हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा था कैसे, अगर कोई फ्रैक्शन लिखी हो ये और इसको हमें percentage में चेंज करना हो तो क्या करना है, हमें मल्टीप्लाई करना है हंड्रेड से और बाहर लगा देना है सिंबल। क्या आप इसको सॉल्व कर सकते हो? देखो कैसे, डिनोमिनेटर में फाइव है, न्यूमरेटर में हंड्रेड है, तो कट करना है। फाइव के टेबल से दोनों कट हो रहे हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन और एक जीरो, मतलब ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड होता है, ये कहना चाह रहा हूं मैं। तो मैंने फाइव से डिवाइड किया हंड्रेड को तो क्या बचा ट्वेंटी, वो लिख दिया। अब देखो डिनोमिनेटर में सिर्फ वन बचा है और न्यूमरेटर में फोर और ट्वेंटी, तो इन दोनों की ना मल्टीप्लाई हो गई, ट्वेंटी फोर जा एटी, तो एटी परसेंट हमारा क्या है आंसर, एटी इसको और percentage बाहर वाला, मतलब फोर इज टू फाइव को फ्रैक्शन में लिखा, फ्रैक्शन से percentage आप जानते ही हो, और यही हमारा आंसर हो गया। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।